हेलो दोस्तों, मैं राजा स्वागत करता हूं आपका आरसी क्लासेस में। दोस्तों आज की क्लास में हम कवर करेंगे उत्तराखंड का इतिहास और उसमें हम देखिए गढ़वाल का परमार या पंवार वंश के महत्वपूर्ण प्रश्न लगाएंगे जो उत्तराखंड की परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ आपने वीडियो के अंत तक बने रहना है और इसको अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं ताकि आपको हमारा वीडियो टाइम पर प्राप्त हो सके। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना न भूलें। तो आइए दोस्तों आज की क्लास शुरू करते हैं। दोस्तों आज की क्लास का हमारा पहला क्वेश्चन है, परमार वंश का संस्थापक कौन था? पहला ऑप्शन आपका जगतपाल, दूसरा आपका kanakpal, तीसरा आपका नागपाल, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। आपको सोचने के लिए इसमें पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका kanakpal. देखिए परमार वंश या पंवार वंश का संस्थापक कौन माना जाता है? kanakpal. एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि परमार वंश की स्थापना कब हुई? तो आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में, ठीक। और एक क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है कि kanakpal कहाँ से आया था? तो देखिए kanakpal आपका गुजरात धार नगरी से आया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। देखिए आपका नवीं शताब्दी में तीर्थ यात्रा पे आता है आपका kanakpal. और देखिए तीर्थ यात्रा करते करते आपका कहाँ पहुंचता है? चांदपुरगढ़, ठीक है। चांदपुरगढ़ कहाँ पड़ता है, क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। तो चांदपुरगढ़ पड़ता है आपका चमोली में। और देखिए एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि चांदपुरगढ़ का राजा कौन था? तो देखिए चांदपुरगढ़ का राजा था उस टाइम पे भानु प्रताप, ठीक है। जब आपका kanakpal चांदपुरगढ़ पहुंचता है तो वहां का राजा था आपका भानु प्रताप या सोनपाल। दोनों नाम आपने याद करने हैं क्योंकि एक ही व्यक्ति का नाम है, भानु प्रताप या सोनपाल। देखिए kanakpal से बहुत ही ज्यादा ये इंप्रेस हो जाता है और अपनी पुत्री का विवाह कर देता है kanakpal से आपका भानु प्रताप। और देखिए वहीं पर आपका kanakpal आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में देखिए परमार वंश की स्थापना करता है चांदपुरगढ़ चमोली में, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैंने आपको अच्छे से इसको एक्सप्लेन भी कर दिया है, तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जब kanakpal तीर्थ यात्रा में उत्तराखंड आया तो चांदपुरगढ़ का राजा कौन था? पहला ऑप्शन आपका भानु प्रताप, दूसरा आपका अजय प्रताप, तीसरा आपका मान प्रताप, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका भानु प्रताप। देखिए जब kanakpal तीर्थ यात्रा में उत्तराखंड आता है तो चांदपुरगढ़ का राजा कौन था आपका? भानु प्रताप, या दूसरा नाम आपने याद करना है सोनपाल। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है चांदपुरगढ़ कहाँ था? तो देखिए चमोली में स्थित था, ठीक है, चमोली। और देखिए जब नौवीं शताब्दी में आपका kanakpal तीर्थ यात्रा में आता है तो गढ़वाल में उस टाइम देखिए बावन ठकुरी राजाओं का शासन था और उनमें से आपका था एक चांदपुरगढ़, और उनमें से चांदपुरगढ़ का राजा कौन था? भानु प्रताप या सोनपाल। इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है उत्तराखंड की परीक्षाओं में। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गढ़वाल या परमार वंश का सैंतीसवां राजा कौन था? पहला ऑप्शन आपका सहजपाल, दूसरा आपका Ajay Pal, तीसरा आपका मान शाह, चौथा आपका श्याम शाह। इसमें आपको पांच सेकंड का टाइम दिया जाएगा।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका Ajay Pal. देखिए गढ़वाल या परमार वंश का सैंतीसवां राजा था आपका Ajay Pal. देखिए बावन गढ़ों को जीतने वाला था आपका Ajay Pal, ठीक है। तो परमार वंश में बावन गढ़ों को किसने जीता था आपका Ajay Pal ने। और गढ़वाल का एकीकरण किसने करा था? Ajay Pal ने। और देखिए गढ़वाल शब्द किन की देन है? तो परमारों की देन है, ठीक है। और क्या करा Ajay Pal ने आपका जो राजधानी है देवलगढ़, देवलगढ़ कब स्थानांतरित की? तो पंद्रह सौ बारह ईस्वी में, ठीक है। पूछा गया क्वेश्चन है। तो Ajay Pal ने अपनी राजधानी देवलगढ़ कब बनाई? तो पंद्रह सौ बारह। और ऐसे ही देखिए Ajay Pal ने राजधानी और चेंज करी, श्रीनगर को बनाया। कब बनाया? पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में। ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं उत्तराखंड की परीक्षाओं में, ठीक है। गढ़वाल का कृष्ण, भीम और गढ़वाल का अशोक कहा जाता है आपका Ajay Pal को, ठीक है। सांवरी ग्रंथ है, उसमें Ajay Pal को क्या कहा गया है? आदिनाथ कहा गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और Ajay Pal आपका गोरखनाथ पंथ का अनुयायी था, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। तो कुछ पॉइंट है जो मैंने आपको बता दिए हैं। और ऐसे देखे जो आपका भरत कवि है, उन्होंने क्या कर रखा, मनोदय काव्य में Ajay Pal की तुलना कृष्ण, भीम, कुबेर और इंद्र से की है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सब पूछे जा सकते हैं, तो प्लीज आप इनको अच्छे से नोट कर लें। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस चंद शासक ने Ajay Pal को हराया था? पहला ऑप्शन आपका रुद्रचंद, दूसरा आपका सोमचंद, तीसरा आपका जगतचंद, चौथा आपका कीर्तिचंद। आपको इसमें पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका कीर्तिचंद। देखिए Ajay Pal को कीर्तिचंद ने हराया था और कब हराया था? तो चौदह सौ इक्यानवे। आपने सन भी याद करना है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों, गढ़वाल राजाओं की कुल देवी थी। पहला ऑप्शन आपका राज राजेश्वरी देवी, दूसरा आपका भुवनेश्वरी देवी, तीसरा आपका कालिकामा देवी, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। आपको इसमें पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका देखिए राज राजेश्वरी देवी। देखिए गढ़वाल राजाओं की कुल देवी थी आपका राज राजेश्वरी देवी, जिसको हम कुमाऊं में क्या कहते हैं? नंदा देवी माँ। ऐसे आपका क्वेश्चन पूछा जाता है कि नंदा देवी की मूर्ति गढ़वाल से कौन सा चंद शासक लाया था? तो बाज बहादुर चंद। और उसके बाद आपका गरुड़ ज्ञान चंद भी देखिए नंदा देवी की मूर्ति को कहाँ से? गढ़वाल से आपका कुमाऊं में लेके आता है, जिसको हम गढ़वाल में राज राजेश्वरी देवी कहते हैं और कुमाऊं में हम क्या कहते हैं? नंदा देवी माँ। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें ग्वालदम का युद्ध किन राजाओं के मध्य हुआ? पहला ऑप्शन आपका balbhadra Shah एंड रुद्रचंद, दूसरा आपका श्याम शाह एंड कीर्तिचंद, तीसरा आपका महिपति शाह एंड बाज बहादुर चंद, चौथा आपका मान शाह एंड लक्ष्मीचंद। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका balbhadra Shah एंड रुद्रचंद। देखिए ग्वालदम का युद्ध, जिसको हम बदानगढ़ का युद्ध भी कहते हैं, किनके मध्य हुआ? balbhadra Shah एंड रुद्रचंद। कब हुआ? पंद्रह सौ इक्यासी। इस युद्ध में देखिए रुद्रचंद की हार होती है और उसका सेनापति पुरुषोत्तम पंत मारा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। देखिए balbhadra Shah ऐसा पहला शासक है जिसने राजदूत भेजने की प्रथा आरंभ करी। दूसरा पॉइंट देखिए balbhadra Shah में पहला ऐसा शासक जिसने अपने नाम के आगे शाह की उपाधि धारण करी। और लोग कहते हैं कि परमारों को शाह की उपाधि लोधी वंश के शासक बहलोल लोधी ने दी थी। देखिए आपका दूसरा शासक है आपका रुद्रचंद, ठीक है, इसमें जिससे balbhadra Shah की क्या होती है? लड़ाई होती है। देखिए रुद्रचंद आपका अकबर के समकालीन था। पंद्रह सौ छियासी ईस्वी में तक क्या था? स्वतंत्र शासक था, लेकिन पंद्रह सौ सतासी में क्या करता है? अकबर की अधीनता स्वीकार कर लेता है। रुद्रपुर नामक नगर बसाया, ठीक है। और देखिए अल्मोड़ा का मल्ला महल का किला भी किसने बनाया आपका? रुद्रचंद ने, ठीक है। चौथानी ब्राह्मणों की मंडली बनाई थी इसने कुमाऊं में, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। और देखिए अकबरनामा के अनुसार रुद्रचंद ने पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में अकबर से लाहौर में भेंट की। हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, कहाँ भेंट की? लाहौर में। कब की? पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में, ठीक है। और अकबरनामा के अनुसार, अकबरनामा किसने लिखा? अबुल फजल ने, ठीक है। और जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए जहांगीर में रुद्रचंद व अकबर की भेंट का वर्णन किया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और रुद्रचंद का देखिए बीरबल के साथ मधुर संबंधित है, ये पॉइंट भी पूछा जा सकता है उत्तराखंड की परीक्षाओं में। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें, किस गढ़वाल के राजा के समय सती प्रथा का उल्लेख मिलता है? पहला ऑप्शन आपका Ajay Pal, दूसरा आपका महीपति शाह, तीसरा आपका श्याम शाह, चौथा आपका balbhadra Shah. इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका श्याम शाह। देखिए गढ़वाल के राजा श्याम शाह के समय सती प्रथा का उल्लेख मिलता है। कहा जाता है कि इसकी डेथ के टाइम इसकी साठ रानियां सती हुई थी, ठीक है। इसको विलासी राजा की उपमा भी दी गई है। और देखिए आपका एक परमार वंश का पैंतालीसवां राजा था, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और देखिए इसकी भेंट जहांगीर से हुई, मुलाकात किससे हुई? मुगल शासक जहांगीर से। और इसका उल्लेख आपका जहांगीर नामा में मिलता है। मुगल शासक ने इसको क्या करा? घोड़े और हाथी गिफ्ट में दिया था, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। श्रीनगर में देखिए इसने श्याम शाही बाग बनाया। और देखिए एक ग्रंथ आपका शिरोमणि ग्रंथ है, वो भी आपका श्याम शाह के टाइम ही लिखा गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और देखिए इसकी कोई भी संतान नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें, सबसे अधिक उम्र में गढ़वाल का शासक बनने वाला राजा था। पहला ऑप्शन आपका श्याम शाह, दूसरा आपका महीपति शाह, तीसरा आपका फतेह शाह, चौथा आपका प्रदीप शाह। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका देखिए महीपति शाह। श्याम शाह का क्या था? ये चाचा था आपका महीपति शाह, जिसको हम क्या कहते हैं? गर्व भंजन भी कहते हैं, ठीक है, गर्व भंजन आपने याद करना है। तो गर्व भंजन कौन है आपका? महीपति शाह। और गढ़वाल में सबसे अधिक उम्र में राजा बनने वाला था आपका महीपति शाह। और देखिए मुगल लेखों में से क्या कहा जाता है? अखड़ा राजा भी कहा जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और देखिए केशव राय मठ, केशव राय मठ की स्थापना किसने करी थी? महीपति शाह ने। और कब करी थी? सोलह सौ पच्चीस ईस्वी में। कहाँ करी थी? तो आपका श्रीनगर में, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। देखिए महीपति शाह की पत्नी का नाम होता है आपका कर्णावती रानी, ठीक है, कर्णावती नागकटी रानी भी कहते हैं जिसने, जिसको हम। और देखिए कर्णावती ने क्या करा था आपका? देहरादून में करणपुर नामक नगर भी बसाया था, ठीक है। कर्णावती मैं आपको अच्छे से नेक्स्ट टाइम पे समझाऊंगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें, भरत कवि किस गढ़वाल राजा के राज दरबार में कार्यरत था? पहला ऑप्शन आपका मान शाह, दूसरा आपका प्रदीप शाह, तीसरा आपका ललित शाह, चौथा आपका फतेह शाह। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा।
तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका मानसा। देखिए भरत कवि आपका मानसा के दरबार में कार्यरत था। एक काव्य आपका मानवोदय काव्य किसने लिखा? भरत कवि ने। किस भाषा में लिखा? आपका संस्कृत भाषा में। जहांगीर ने देखिए भरत कवि को आपका ज्योतिक राय की उपाधि दी थी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और देखिए मानसा आपका परमार वंश में चौवालीसवां राजा था, पहला पॉइंट। देखिए दूसरा आपका देखिए इसने मानपुर नामक नगर बसाया। और देखिए मानसा के कार्यकाल में ही चंद शासक लक्ष्मी चंद, जिसका उपनाम था आपका लखुली बिराली, उसने सात बार आक्रमण किया और सात बार उसको क्या करा, हार का सामना करना पड़ा। और देखिए जब उसने आठवीं बार उसने आक्रमण करा उसको हल्की सी जीत मिली। और देखिए उसमें गढ़वाल का सेनापति आपका खतड़ सिंह मारा जाता है। तो उसी उपलक्ष्य में आपका देखिए कुमाऊं में खतड़ुआ महोत्सव भी मनाया जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पूछा जा सकता है। क्वेश्चन आपका इसमें केशव राय मठ की स्थापना किसने की? पहला ऑप्शन आपका श्याम शाह, दूसरा आपका फतेह शाह, तीसरा आपका Sudarshan Shah, चौथा आपका महीपति शाह। तो इसका सही आंसर आपका दोस्तों महीपति शाह। देखिए केशव राय मठ की स्थापना किसने करी? महीपति शाह ने। कब करी? 1625 ईस्वी में। और कहाँ करी? श्रीनगर में। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका prithvi pati Shah की संरक्षिका कौन थी? पहला ऑप्शन Rani karnavati, दूसरा आपका रानी गुलेरिया, तीसरा आपका महारानी ललिता, चौथा इनमें से कोई नहीं। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका Rani karnavati. ठीक है, prithvi pati Shah की संरक्षिका कौन थी? Rani karnavati, जिनको हम क्या कहते हैं, नाकटी रानी भी कहते हैं। देखिए जब 1640 ईस्वी में आपका prithvi pati Shah राजा बने तो उनकी एज थी मात्र सात साल। तो उस टाइम देखिए उनकी संरक्षिका कौन बनी? महारानी कर्णावती। और उन्होंने देखिए आपका राजगढ़ी नामक स्थान को दूसरी कैपिटल बनाया। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और देहरादून में पृथ्वीपुर शहर बसाया, तभी हम देहरादून का प्राचीन नाम पृथ्वीपुर भी मानते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें 1636 ईस्वी में देखिए जब नवाजत खां, देखिए आपका शाहजहाँ का सेनापति होता है, नवाजत खां ने दून घाटी में आक्रमण किया, तब महारानी कर्णावती ने कर्णावती ने देखिए अपनी सूझबूझ से मुगल सैनिकों के क्या कर दिए, नाक काट दिए। और तब से देखिए इसको नाक कटनी रानी या नाक कटी रानी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों इसमें किस गढ़वाल शासक के समय सुलेमान सिको ने गढ़वाल में शरण ली? पहला ऑप्शन आपका फतेह शाह, दूसरा मेदिनी शाह, तीसरा आपका prithvi pati Shah, चौथा आपका प्रदीप शाह। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका देखिए prithvi pati Shah. देखिए आपका सुलेमान सिको ने आपका prithvi pati Shah के टाइम पे आपका गढ़वाल में शरण ली थी। कब ली? सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जाता है। और देखिए सुलेमान सिको, इसको क्या कहते हैं हम? अबागा शहजादा भी कहते हैं। और ये किसका पुत्र था? दारा शिकोह का पुत्र था। और दारा शिकोह हम क्या कहते हैं? लघु अकबर कहते हैं। ठीक है, लेकिन क्या होता है, prithvi pati Shah का पुत्र होता है आपका मेदिनी शाह। तो ये क्या करता है आपका सुलेमान सिको को औरंगजेब को सौंप देता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। तो किसने सौंपा? आपका मेदिनी शाह। मेदिनी शाह कौन है? आपका prithvi pati Shah का पुत्र है। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों इसमें गढ़वाल का शिवाजी किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन फतेह शाह, दूसरा आपका Sudarshan Shah, तीसरा आपका भवानी शाह, चौथा आपका कीर्ति शाह। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका फतेह शाह। देखिए गढ़वाल का शिवाजी किसे कहते हैं? फतेह शाह को। गढ़वाल का अकबर किसे कहते हैं? फतेह शाह को, क्योंकि देखिए अकबर की तरह इसके दरबार में भी आपका नवरत्न थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और देखिए एक युद्ध आपने याद करना है, भंगाणी का युद्ध किसके मध्य हुआ? गुरु गोविंद सिंह एवं फतेह शाह के बीच हुआ। कब हुआ? 18 सितंबर 1688। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और देखिए इस युद्ध का वर्णन गुरु गोविंद सिंह ने अपनी आत्मकथा विचित्र नाटक में भी किया है। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि गुरु गोविंद सिंह जी की आत्मकथा का नाम बताइए, तो क्या आपका विचित्र नाटक। तो अगला क्वेश्चन आपका इसमें कवि मतीराम ने किस राजा के समय गढ़वाल का स्वर्णकाल का है? ठीक है, पहला ऑप्शन आपका Sudarshan Shah, दूसरा फतेह शाह, तीसरा आपका प्रदीप शाह, चौथा आपका ललित शाह। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका फतेह शाह। देखिए कवि मतीराम ने गढ़वाल के राजा फतेह शाह के टाइम को गढ़वाल का स्वर्णकाल का है। और देखिए आपका कवि मतीराम ने कौन सी रचना की है, उनके ग्रंथ का नाम भी पूछा जा सकता है। तो ग्रंथ का नाम है आपका वृत्त कौमुदी। ठीक है, याद करना आपने वृत्त कौमुदी। और देखिए फतेह शाह के टाइम ही आपका गुरु राम राय जी आपका देहरादून आए थे। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो गुरु राम राय जी को देखिए गुरुद्वारा बनाने में हेल्प किसने करी? फतेह शाह ने। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों इसमें गढ़वाल का अकबर किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन आपका Ajay Pal, दूसरा आपका Sudarshan Shah, तीसरा आपका फतेह शाह, चौथा आपका श्याम शाह। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका फतेह शाह। मैंने आपको पहले बता दिया गढ़वाल का अकबर किसे कहते हैं? फतेह शाह। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके टाइम में आपका नवरत्न थे इसके दरबार में। उसमें प्रमुख थे आपका सहदेव चंदोला, हरिदत्त थपलियाल, शशिधर डंगवाल, हरिदत्त नोटियाल, ये इनके दरबार में प्रमुख थे। और ऐसे देखिए Ajay Pal, Ajay Pal को हम क्या कहते हैं? गढ़वाल का अशोक कहते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा भी जा सकता है। गढ़वाल का कृष्ण और गढ़वाल का भीम भी कहते हैं आपका Ajay Pal को, सैंतीसवां राजा था। और देखिए कवि भरत ने अपने ग्रंथ, ठीक है, मानवोदय काव्य में, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि मानवोदय काव्य किसने लिखा था? भरत कवि ने। ठीक है, Ajay Pal की तुलना कृष्ण, भीम, कुबेर और इंद्र से की है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों इसमें रामायण प्रदीप की रचना किसने की? पहला ऑप्शन आपका मोलाराम, दूसरा आपका मेधाकर शर्मा, तीसरा आपका कवि प्रदीप, चौथा आपका भरत कवि। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका देखिए मेधाकर शर्मा। रामायण प्रदीप की रचना किसने करी? मेधाकर शर्मा ने। किस भाषा में करी? तो आपका संस्कृत भाषा में। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और आपका ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि मेधाकर शर्मा किसके समय कार्यरत था या कौन से दरबार में कार्य करता था? तो प्रदीप शाह के। ठीक है, प्रदीप शाह के कार्यकाल में था आपका मेधाकर शर्मा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों इसमें राखी नामक टैक्स देना किस गढ़वाल शासक ने स्वीकार किया था? पहला ऑप्शन आपका प्रदीप शाह, दूसरा जयकृत शाह, तीसरा आपका कीर्ति शाह, चौथा आपका जगत शाह। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा।
तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका जयकृत शाह। देखिए राखी नामक टैक्स देना किस गढ़वाल शासक ने एक्सेप्ट किया था? तो आपका जयकृत शाह। और क्यों करा था? देखिए सिखों के आक्रमण से बचने के लिए राखी नामक टैक्स देना स्वीकार करा था आपका जयकृत शाह ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और देखिए राखी कर उपज का पांचवां भाग होता था, ठीक है, जो भी आपके एरिया में अनाज उपजेगा उसका पांचवां भाग आपको राखी टैक्स के रूप में देना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आपका, गढ़वाल में भयंकर भूकंप कब आया? पहला ऑप्शन 1801, दूसरा 1802, तीसरा 1803, चौथा आपका 1804। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका देखिए 1803। गढ़वाल में भयंकर भूकंप कब आया, परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है 1803। और उस टाइम वहाँ का राजा कौन था? प्रद्युम्न शाह। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गोरखाओं ने गढ़वाल पर आक्रमण कब किया? पहला ऑप्शन आपका 1790, दूसरा आपका 1791, तीसरा आपका 1793, चौथा आपका 1794। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका देखिए 1791। गोरखाओं ने गढ़वाल पर प्रथम बार आक्रमण कब किया? 1791 में। और उन्होंने लंगूरगढ़ पर क्या करा आपका डेरा डाला था। और ऐसे अगर पूछा जाएगा अल्मोड़ा पर कब आक्रमण करा गोरखाओं ने, तो 1790 ईस्वी में। देखिए हवाला बाग के युद्ध में 1790 में चंद शासक महेंद्र चंद को हराकर उन्होंने क्या करा था, गोरखाओं ने कुमाऊं पे अपना राज स्थापित कर दिया था। दोस्तों आज की क्लास का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, पंवार वंश का पहला साक्ष्य अभिलेख किस राजा का था? पहला आपका kanakpal, दूसरा आपका Ajay Pal, तीसरा आपका जगतपाल, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। इसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका देखिए जगतपाल। देखिए पंवार वंश का पहला साक्ष्य अभिलेख आपका क्या है? देवप्रयाग अभिलेख। आपने याद करना है कौन सा अभिलेख? देवप्रयाग अभिलेख। और सन भी याद करिए आप, 1455 ईस्वी। कब? 1455 ईस्वी। और देखिए राजा जगतपाल का था, ठीक है। तो आपका पंवार वंश का पहला साक्ष्य अभिलेख देवप्रयाग अभिलेख जो 1455 ईस्वी का था और राजा था आपका जगतपाल। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो दोस्तों इसी के साथ आज की क्लास हमारे यहीं पे समाप्त होती है। आज की क्लास में देखिए आपको मैंने परमार वंश के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए और साथ साथ में क्या करा, उनका एक्सप्लेन भी करा, जो उत्तराखंड की परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको बहुत पसंद आएगी। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें और उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के लिए प्रतिदिन हमारे चैनल के साथ सुबह आठ बजे जुड़ना ना भूलें। तो दोस्तों अपना ध्यान रखें, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।